नियंत्रण करें। जैसे कोविड के टाइम पे हम मास्क लगाते हैं और उचित दूरी का पालन करते हैं, ऐसे ही आपने अपनी वाणी पर ध्यान रखना है, नाप तोल के आपने बोलना है और उन लोगों से दूरी बनानी है जो आपको इन्फेक्ट करें, यानी कि जो आपके अंदर हीनता भरे, निराशा भरे, डर भरे, ऐसे लोगों से दूर रहिए, क्योंकि संग का रंग होता है, जिनके साथ रहेंगे वैसे ही होते जाएंगे। और कुछ नियम बनाइए, पंच यज्ञ किए करा करिए, जैसे ब्रह्म यज्ञ करना यानी कि उच्च विचारधारा में रहना, स्वाध्याय कीजिए, अच्छे विचारों को पढ़िए। देव यज्ञ कीजिए यानी कि अपना जो टैलेंट है उसको विकसित कीजिए, जो भी टैलेंट आपके अंदर है। अपने माता पिता की सेवा कीजिए, इसे भी एक तरह का यज्ञ बताया जाता है, मातृ पितृ यज्ञ। तो माता पिता की सेवा करना, उनका ध्यान रखना, उनकी ज़रूरतों को पूरा करना, और साथ ही साथ में आप मनुष्य यज्ञ यानी कि मानवता के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम सेवा करें, सहयोग करें, और जो भी हम अपने दिल से दूसरे के लिए मदद कर सकते हैं। जैसे अभी यहाँ अनाउंसमेंट हो रही थी कि कंबल वितरण करना है, या आपको सर्दी में उन लोगों को कपड़े देने हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, जिनके पास कुछ है नहीं, उनकी सहायता करना। ऐसे ही जीव जंतुओं की मदद करना, ये पंच यज्ञ जो हैं आपने करने ही करने हैं। इसे अपनी ज़िंदगी का एक बना लीजिए रूल कि मुझे करना ही करना है। और साथ ही साथ में पंचव्रत लीजिए। पंचव्रत जिसमें आपने योग करना है यानी अपने शरीर का ध्यान रखना है। ये याद रखें कि शरीर है तो सब कुछ है, अगर शरीर में प्रॉब्लम आ जाती है आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, तो शरीर को ठीक रखने के लिए योग कीजिए। दूसरी बात, आपने आहार का ध्यान रखना है, यानी कि आपकी जो डाइट है वो आपकी ठीक होनी चाहिए, सिर्फ टेस्ट के लिए नहीं, आपने अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए खाना है। तीसरी चीज़, आपने प्राणायाम ज़्यादा से ज़्यादा करना है। जितने आपके लंग्स मजबूत रहेंगे उतना ज़्यादा आप जो एनवायरनमेंट इस समय चल रहा है और कोविड की फिर दोबारा से लहर आने वाली है, इसमें लंग्स पर ही असर आता है, तो प्राणायाम के द्वारा अपने लंग्स को मजबूत कीजिए। और साथ ही साथ डेली ध्यान करें, यानी कि आपने कुछ देर आंखें बंद करके अपने माइंड को विचारों से शून्य कर देना है, यानी थॉटलेस होना है। चाहे दस मिनट के लिए करें, पंद्रह मिनट के लिए करें, बीस मिनट के लिए करें, लेकिन meditation ज़रूर कीजिए। और पांचवी चीज़, अपने ऊपर संयम रखना, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना, धीरे धीरे अपने आप को ट्रेंड कीजिए। कहते हैं कि अगर किसी पहाड़ पे कोई व्यक्ति को चढ़ना हो तो बहुत सारे पत्थर लेकर नहीं चढ़ सकता। ऐसे ही परमात्मा की तरफ जिस व्यक्ति ने चलना है उस व्यक्ति को काम, क्रोध, लोभ, मोह, इसके पत्थर जो हैं उनको अगर वो लेकर चलेगा तो कभी भी ईश्वर तक पहुंच नहीं पाएगा, ईश्वर तक की यात्रा उसकी नहीं हो सकती।
तो अपने अंदर के क्रोध को, अपनी कामनाओं को कंट्रोल करना, अपनी ईर्ष्या को कंट्रोल करना, इसे अपना रूल बनाइए। तो नववर्ष के अंदर हम सभी ने खुश रहना है और अपने आप पर पूरा नियंत्रण रखना है। कितने लोग खुश रहना चाहते हैं? हम सभी खुश रहना चाहते हैं। तो अपने लिए तालियां बजाइए पहले तो। तो खुश रहना और मुस्कुराते रहना, जितना मुस्कुराएंगे, खुश रहेंगे, उतना ही हम बुद्धिमान होते जाएंगे। तो ईश्वर करे बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी मुस्कान और प्रसन्नता आपके जीवन में आए और आप जो चाहते हैं वो सब कामनाएं आपकी पूरी हो जाएं और गुरुदेव की मेहर भरी दृष्टि, कृपा भरी दृष्टि आपके ऊपर रहे, आपका कल्याण हो, आपके परिवार का।